अगरे के वालो यूट इबनीग वेल्कम बैक सो और क्वेस्टन इज देज तेन सम अट सर्टन रेट परहंटेज पर अनम फोर ड़ा सेंट आर्प अटाइड, थर्ड यूटरी, थर्टी थिहāंड अंट 3,630 रिस्पेक्टिवली, वाट इद्यामट ऑफ अंट डी आधर यहां सब मतलए यहां कि दिया है जलुक्द केने कै Ilsकाने ये सब क्रेशन हो यहां के मिcoli जरस्ण ल intrinsic wal Dal unusual one निवेत अइबाक से यहां थे तक में मिलों में पता कराब कितना पर्सेंटेज च्रहरा करने किया है ठीक है तो यहां से यहां तक कितना इंक्रीज हुआ है यहां साफ दिख रहा है 330 इंक्रीज हुआ है तो यह 330 जो होता है जितना इंक्रीज किया है वो इसका परसेंटेज होता है ठीक है तो हम लोग यहां से डायरेक्ट निकाल सकते है रेट तो यहां होगे हम लोग का 3300 का कित ठीक है अब उसी तरस अगर हम देखें तो फर्स्ट यह के लिए देखें तो फर्स्ट यह में भी क्या होगा होगा तैन परसेंट की जुगा होगा तो इसको डायरेक्ट हम लग ऐसे जान सकते हैं यह 3300 300 क्या आता है 3000 का 10% होता है यह तो पूरा प्रोसेस से बना है पूरा प्रोसेस से यह कर सकते हैं कि एक्स का 110 percent करके तो उतना करने के जबूत नहीं यहां डिमाग से पता चल जाएगे उतना प्रक्टिस करते करते हैं तो यहां से दिख रहा है सकेंड येर में 3300 है तो फर्स्ट येर में क्या होगा 3000 क्यों 3,000 क्योंकि 3000 का 10% क्या होता है 300 ठीक है तो फर्स्ट येर का भी पता चल चुका है अब फर्स्ट येर का पता चल चुका है तो प्रिंसिपल हम लोग निकाल सकते हो प्रिंसिपल कैसे निकालेंगे प्रिंसिपल में 10% क्या होता है 1 by 10 principle का 10% जो है कितने के बराबर है 3000 तो principle क्या आ जाएगा 10 multiply 30,000 आगी हम लोग का principle अब principle निकल गया निकालने क्या बोलागे आगे आगे बोलागे हम लोग को interest yearly ठीक है तो what is the amount on same sum at the rate of 2.5 years 2.5 years के हिसाब से amount क्या होगा तो देखो simple सा है amount बराबर क्या होता है formula पूरा लगा हो या फिर direct हो ठीक है तो 30,000 तो कितना increase हो रहा है 10-10% अभी rate तो चेंज नहीं होगा तो 10% क्या होता है 1 by 10 तो 11 by 10 increase होगा एक साल में फिर से होगा 11 by 10 और फिर तीन साल में क्या हो जागा तो 3 साल में क्या हो जागा तो 0.5 क्या हो जागा हम लोग का मतलब 0.5 years क्या हो रहा है जैसे अगर हम लोग 1 by 10 है 10% तो 10% का आदा क्या होता है 5% और 5% क्या होता है 5% होता है 1 by 20 तो यह तीसरे धाई साल में मतलब तीसरे बार में क्या हो जागा 21 by 20 ठीक है या फिर पूरा प्रोसेस से निकालो जासे भी करना ठीक है अब आगे जो कैंसल होता है एक दो तीन जीरो कैंसल हो जागा हम लोगा एक दो तीन और टू से खट यह खट जाएगा 15 ताइमस में अब आगे बर्स मल्टिप्लाइ कर देना अम आउंट हम लोगा आ जाएगा तो 11 11 जब 121 121 15 इंटू 121 इंटू 21 ठीक है तो देखते हैं कितना जाता ही है तो 21 बचा 21 जब 21 जब 42 और 244 फोर बचा 21 बचा 21 बचा 21 जब 21 और 25 2541 और 15 से मल्टिप्लाइ कर देते हैं तो क्या जाता है 15 एक हाथ में 15 जो के साथ 1 166 हाथ में 15 55 55 और 6 81 8 हाथ में 15 दूना 30 और 8 38 तो क्या जा रहा है है तो यहीं बस फाइंट करना था अमाउंट तो इसी तरह से में लोग सॉल करेंगे इसको एक बार हम रिपीट कर देते हैं तो इसमें देखो सबसे पहले हम देखें तो सकेंड यर और थर्ड यर का सी आई दिया वा था अब सिंपल सा बात है कि थर्ड यर जो इंक्रीज हो अब उसी तरह से यहां जो इसमें 10% होगा तो यह साफ दिख रहा है कि 3000 का 10% होता है 300 तो यह से इंक्रीज हुआ है अगर नहीं पता है तो 110% x करके निकाल सकता हम तो ठीक है तो उतना करने का जोग नहीं है अब आगे रेखे तो प्रिंसिपल का जो प्रिंसिपल जो होगा उसका यह सी आई हैं तो कितना यह हैं 10% वड़ा होगा तो पी का 10% कितना आता है 30000 ड़ावर आ गया 30000 तो प्रिंसिपल निकल आगे कुछ 10% तो फिर क्या होता है आजे साल में हो जाता है हम लोगा 5% तो इसलिए 5% क्या था 21 by 20 और solve करने प्यार है 38,000 15 तो option कौन सा आ गया था हम लोगा option D so option D is the required answer तो बस इसी तरह से इसको solve करना अभी वे किसी किस्टेप में डाउट है तो कमेंट सेक्शन में टाइप कर सकते हो और सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रू करना ओके बाया ओल्ड़ेश्ट